आप सभी दोस्तों का स्वागत है कृषि छात्र मित्र केंद्र में। आज हम पढ़ेंगे line development and maintenance breeding in self and cross pollinated crop. A line, B line, R line क्या होती हैं, two line system, three line system क्या होता है, कैसे हम हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन करते हैं। जो हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन होता है उनमें तीन लाइंस का उपयोग किया जाता है। पहला होता है सीड पेरेंट लाइन। इस ये क्या होती है, इसमें मेल स्टेराइल होता है, मतलब बांझ होता है, और इसका उपयोग फीमेल पेरेंट की तरह होता है, मतलब कि मादा जनक की तरह उपयोग होगा। अगला है मेंटेनर लाइन। मेंटेनर लाइन में क्या होता है, ये मेल फर्टाइल होता है इसमें, मतलब कि मेल निषेचन कर सकता है, फर्टिलाइजेशन कर सकता है, इसका उपयोग मेल पेरेंट की तरह करते हैं। तीसरा होता है रिस्टोरर लाइन। ये भी मेल फर्टाइल होता है और इसका उपयोग भी मेल पेरेंट की तरह किया जा सकता है। ये तीनों लाइंस इनब्रेड लाइन के थ्रू तैयार की जाती हैं, जो कि सेल्फ क्रॉस मेथड से तैयार होती हैं। Self pollination repeatedly generation by generation बार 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 करने से तैयार होने वाली मेथड है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इनहिबिशन ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन, मतलब क्रॉस पॉलिनेशन को हम कैसे रोकें। तो जिस फ्लावर को, जिस फ्लावर में हमें काम करना है उस फ्लावर को हम बटर पेपर या किसी कपड़े के थैले से ढक देंगे ताकि किसी दूसरे फ्लावर के पॉलन ग्रेन्स इस पर ना आएँ और इसे फर्टाइल ना करें। नेक्स्ट है artificial self pollination. Artificial self pollination में क्या करते हैं, हम सुबह के टाइम आते हैं फोरसेप की मदद से और ब्रश की मदद से पॉलन ग्रेन्स को कलेक्ट करते हैं। पॉलन ग्रेन्स को कलेक्ट करने के बाद फीमेल पार्ट पे ले जाके छिड़क देते हैं, तो उससे सीड तैयार होता है। और उसके बाद छिड़कने के बाद हम फिर से जो फीमेल प्लांट, फीमेल फ्लावर था उस पर हम बैग लगा देंगे और बैग लगाने से ये होगा कि कोई दूसरा पॉलन आकर उसको प्रदूषित नहीं करेगा। नेक्स्ट पढ़ेंगे रिपीटेशन ऑफ सेल्फिंग। इसमें क्या होता है, जो सेल्फ पॉलिनेशन होता है वो आठ से दस पीढ़ियों तक या जनरेशन तक होता होना चाहिए। और साथ ही हम ऐसे पौधों को सेलेक्ट करेंगे जिनके, जिनमें विगरस हो और वो डिसीज़ फ्री हो प्रत्येक जनरेशन में। अगला पॉइंट है, इसमें जो होमोजाइगोसिटी होती है वो बढ़ती जाती है और हेटेरोजाइगोसिटी कम होती जाती है। जो दसवीं पीढ़ी होती है उसके पौधे निन्यानवे दशमलव निन्यानवे प्रतिशत मतलब ninety nine point ninety nine percent homozygous होते हैं, जो कि इनब्रेड लाइंस कहलाते हैं।
अब हम पढ़ेंगे हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन। इसमें दो प्रकार के लाइन सिस्टम का यूज किया जाता है। पहला होता है थ्री लाइन सिस्टम, दूसरा होता है two line system. Three line system में क्या होता है, इसमें ए लाइन, आर लाइन और बी लाइन होती है। सबसे पहले हम जानते हैं ए लाइन के बारे में। यह मेल स्टेराइल होता है, मतलब इसका जो मेल होता है वह फर्टाइल नहीं होता है, वह निषेचन नहीं कर सकता है, जो कि फीमेल पेरेंट की तरह यूज किया जाता है। इस लाइन में जो हमें वांछित गुण चाहिए होते हैं या डिज़ायर्ड ट्रेट्स चाहिए होते हैं वो मिलते हैं और इसी को हम सीड पेरेंट लाइन भी कहते हैं। अगला है बी लाइन। बी लाइन में जो मेल होता है वो फर्टाइल होता है और इसे मेल पेरेंट की तरह यूज कर, यूज करते हैं और इसे हम मेंटेनर लाइन कहते हैं। इसको मेंटेनर लाइन इसलिए कहते हैं क्योंकि इससे हम ए लाइन को मेंटेन करके रखते हैं, क्योंकि जो बी लाइन होती है वो ए लाइन से आइसोजेनिक होती है, मतलब दोनों ए और बी लाइन जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं, एक दूसरे की तरह ही होते हैं। ए और बी लाइन में दोनों में सिर्फ इतना ही अंतर होता है कि एक में मेल स्टेराइल होता है और एक में मेल फर्टाइल होता है। अगली लाइन है R line. It is a male fertile line that is used as a male parent. इसका भी मेल जो है फर्टाइल होता है और इसको यूज हम मेल पेरेंट की तरह करते हैं। इसे हम रिस्टोरर लाइन भी कहते हैं क्योंकि इसमें जो मेल की फर्टिलिटी है हाइब्रिड प्लांट्स में वो रिस्टोर रहती है। जो हमें डिजायर्ड ट्रेट्स चाहिए होते हैं प्लांट्स में वो इस लाइन में मौजूद होते हैं और इसे हम पॉलन पेरेंट लाइन भी कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे maintenance of A line. A line का मेंटेनेंस कैसे करते हैं, तो इसमें जब हम बी लाइन से क्रॉस कराएंगे तो ए और बी लाइन दोनों एक दूसरे के आइसोजेनिक होते हैं, मतलब एक दूसरे जेनेटिकली एकदम सेम टू सेम होते हैं। ए लाइन को हम फीमेल पेरेंट की तरह यूज करते हैं, बी लाइन को मेल पेरेंट की तरह यूज करते हैं। अब इसका जो फील्ड में मेंटेनेंस होता है वो कैसा होता है, ए और बी लाइन को हम चार रेशियो दो के हिसाब से लगाते हैं, मतलब चार लाइन ए की होंगी और दो लाइन बी की होंगी। और जब मैच्योरिटी हो जाए प्लांट्स में तो हमेशा सीड्स ए लाइन वाले ही सीड्स को हमें सेलेक्ट करना है। अब हम पढ़ेंगे हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन कैसे करते हैं। तो हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन में क्रॉस करवाते हैं हम ए लाइन से आर लाइन का। इस क्रॉस में हम ए लाइन को फीमेल पेरेंट की तरह यूज करते हैं और आर लाइन को मेल पेरेंट की तरह यूज करते हैं। जो आर लाइन होती है वो मेल फर्टिलिटी को स्टोर करके रखती है, इसी कारण से जो हाइब्रिड सीड होते हैं उसी से हाइब्रिड प्लांट्स को प्रोड्यूस करवाते हैं।
हाइब्रिड सीड फील्ड का मेंटेनेंस कैसा होना चाहिए? इसमें जो रेशियो होता है रो ऑफ प्लांट्स का, ए लाइन चार, चार लाइनें एक ही होनी चाहिए और आर लाइन की दो लाइन्स लगी होनी चाहिए। आफ्टर मैच्योरिटी मतलब पकने के बाद हमेशा सीड्स ए लाइन वाले ही लेने चाहिए जो कि हंड्रेड परसेंट हाइब्रिड सीड्स होते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे two line system. Two line system में क्या होता है, इसमें तीन पॉइंट्स होते हैं। केमिकली इंड्यूस्ड मेल स्टेरिलिटी मतलब केमिकल का यूज करके हम मेल को कैसे स्टेराइल करेंगे। दूसरा है environment sensitive genetic male sterility, environment से सेंसिटिव होकर जीन्स या मेल कैसे स्टेराइल हो जाएंगे। तीसरा है transgenic genetic male sterility, transgenic से हम कैसे मेल को स्टेराइल करेंगे। जिसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे केमिकली इंड्यूस्ड मेल स्टेरिलिटी। इसमें हम क्या करते हैं, कुछ केमिकल्स का यूज करते हैं जो कि मेल को स्टेराइल कर देते हैं, जिन्हें हम गैमेटोसाइड्स कहते हैं। एग्जाम्पल हैं जी ए थ्री, इथरिल हो गया, maleic hydrazide, N A A sodium, zinc methyl arsenate. ठीक, ये सब केमिकल होते हैं जिसका उपयोग करने से मेल स्टेराइल हो जाता है। लेकिन इसमें क्या होता है, जब प्लांट को ट्रीट करते हैं हम केमिकल के साथ तो पॉलन इनएक्टिव हो जाता है या मर जाता है। लेकिन एक चीज़ होती है जो केमिकल के कारण जो मेल की स्टेरिलिटी होती है वो पूरी तरह से नहीं होती है, इनकम्प्लीट होती है। तो इसलिए हमें कई बार इसको ट्रीट करना पड़ता है, बार बार हमें केमिकल का यूज करना पड़ता है। अब बार बार यूज करने से ये होता है जो फीमेल की फर्टिलिटी है वो भी कम हो जाती है, और भी बहुत सारे एडिशनल कारक होते हैं, इफ़ेक्ट होते हैं जिस जो इसको प्रभावित करते हैं। अब इसके फ़ायदे क्या हैं, लाभ क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं? तो बेनिफिट्स ये हैं कि biochemical treatment male sterility can be produced in any line. आप किसी भी लाइन का उपयोग करके केमिकल ट्रीटमेंट से मेल स्टेराइल कर सकते हैं और यह हेरिडिटेबल नहीं होता है। और इसी केमिकल मेथड का यूज करके चाइना में धान की हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन की जाती है। नेक्स्ट है environment sensitive genetic male sterility. इसमें क्या होता है, जो न्यूक्लियर जीन होते हैं वो इन्वायरमेंटल फैक्टर से इंटरेक्ट करते हैं और यह निर्धारित करते हैं कि मेल स्टेराइल होगा या फर्टाइल होगा। इसका उपयोग हम राइस के लिए जो हाइब्रिड सीड प्रोडक्शन होता है उसमें करते हैं। ई जी एम एस इसे हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। ई जी एम एस दो तरह का होता है। पहला होता है temperature sensitive genetic male sterility, जिसे हम टी जी एम एस कहते हैं। दूसरा होता है photo period sensitive male sterility, जिसे हम पी जी एम एस कहते हैं।
अब हम पढ़ेंगे टीजीएमएस के बारे में, मतलब temperature sensitive genetic male sterility. इसमें क्या होता है, इसका उपयोग ट्रॉपिकल कंट्रीज़ में करते हैं जहां टेम्परेचर बहुत ज़्यादा चेंज होता है। ऐसे पौधे पूरी तरह से मेल फर्टाइल होते हैं जहां का टेम्परेचर 28 डिग्री सेंटीग्रेड से कम हो, जबकि यदि टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होगा तो उस पौधे के जितने भी मेल पार्ट होंगे वो स्टेराइल होंगे। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे पीजीएमएस या फिर photo period sensitive genetic male sterility के बारे में। इसका उपयोग टेम्परेट कंट्रीज़ में होता है जहां दिन की लंबाई या लेंथ ऑफ the day में मेजर चेंजेस होते हैं। ऐसे पौधे जिन्हें तेरह घंटे या थर्टीन आवर्स का लाइट पीरियड मिलता है या तेरह घंटे या थर्टीन आवर्स के लाइट पीरियड से कम मिलता है, वो उन, उसके मेल फर्टाइल होते हैं। जबकि ऐसे पौधे जिनको चौदह घंटे लाइट पीरियड या चौदह घंटों से ज़्यादा लाइट पीरियड मिलता है, उन पौधे के मेल स्टेराइल होते हैं, मतलब बांझ होते हैं, वो फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते हैं। पीजीएमएस लाइंस को मेंटेन करने के लिए ऐसे एरिया में ग्रो कराना चाहिए जहां कम तेरह घंटों से कम लाइट पीरियड आता हो, तभी मेल फर्टाइल रहेंगे पूरी तरह से। लास्ट है टीजीएमएस या फिर transgenic genetic male sterility. In this method the use of genetic engineering two transgenes are expressed in the tapetum of anthers, जिसमें से एक ट्रांसजीन मेल स्टेरिलिटी और जो दूसरा होता है वो मेल फर्टिलिटी को रिस्टोर करता है आफ्टर हाइब्रिडाइजेशन। जो टू ट्रांसजीन्स होते हैं जो ऑब्टेंड किए जाते हैं बैक्टीरियम से, पहला है बारनेस जीन, दूसरा है बार्स्टर जीन्स। सबसे पहले हम जानेंगे बारनेस जीन क्या होता है। यह तैयार होता है आरनेज, जो कि ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन से बनता है, मेल स्टेरिलिटी को जनरेट करता है। नेक्स्ट है Barster gene. It creates an inhibitory protein through transcription and translation. यह इनहिबिटरी प्रोटीन को तैयार करता है जो कि रिस्टोर करता है मेल फर्टिलिटी को, और ये इनएक्टिवेट कर देता है आरनेज को।
आप सभी दोस्तों को धन्यवाद। नोट्स अवेलेबल है टेलीग्राम चैनल एग्रीकल्चर स्लैश कृषि छात्र मित्र केंद्र पर।